आपके नोज़ पे एक mole है जिसकी लेज़र से एक या दो बार लेज़र ट्रीटमेंट करके इसको हटाने की कोशिश हुई है, लेकिन फिर से ये रिकर कर जाता है। ऐसा हुआ है ना?
हाँ।
हम्म। तो एक्चुअली laser mole हटाने का एक अच्छा तरीका है, लेकिन प्रॉपर लेज़र सिलेक्शन होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए। यूजुअली एक से दो सेशन में बड़ा बड़ा अच्छे खासे साइज़ का mole हट जाता है। और लेज़र अच्छा इसलिए होता है कि उस लेज़र से mole हटने के बाद उसका अपना कोई निशान नहीं आता है। तो अभी हम लोग इसमें mole excision with CO2 laser करेंगे और ये पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा, कोई मार्क्स नहीं आएगा। तो अभी हम लोग जस्ट आपका mole removal कर रहे हैं। जितने भी इंस्ट्रूमेंट हैं, इक्विपमेंट्स हैं, उस सब में खुद को सर्जन को या जो भी डर्मेटोलॉजिस्ट हैं उनको प्रॉपर ट्रेन होना पड़ेगा। उतना एक्सपीरियंस्ड और उतना लर्निंग कर्व है वो उस लेवल तक जाना पड़ेगा कि तब जाके सारी चीज़ें रिजल्ट प्रिडिक्टिव होना चाहिए। जैसे आपको बताया गया होगा तीन चार सेशन में ख़त्म होगा, लेकिन नहीं हुआ, तो मतलब प्रिडिक्टेबिलिटी नहीं रही उसमें, या सस्पिशन करने वाले के पास भी रह जाता है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा नहीं है, आपका पूरी तरह ख़त्म होगा, फिर से रिकर नहीं करेगा और एकदम ही नहीं करेगा। तो जस्ट स्टार्ट कर रहे हैं, एक सेशन में ही ये सारा कुछ कंप्लीट होगा। इसी जगह नोज़ पे राइट साइड में एक mole था, वन वीक पहले इसको सर्जरी प्लस लेज़र दोनों का यूज़ करके हटाए थे। अभी कोई भी मार्क्स नहीं दिख रहा है, थोड़ा सा पिंक सा कलर दिख रहा है, जैसे कोई मॉस्क्यूटो बाइट के बाद छोटा सा डॉट बनता है कुछ वैसा। आने वाले टू थ्री वीक्स में ये ख़त्म हो जाएगा और फिर कभी रिकरेंस नहीं होगा। जैसा कि आप बताई थी कि आप लेज़र से mole removal, आपका एक सेशन हुआ था पहले, कोई किए थे ना, लेकिन फिर आ गया था वो mole.
हाँ हाँ।
तो लेज़र से भी mole removal होता है, वो भी एक अच्छा मोडालिटी ऑफ ट्रीटमेंट है, लेकिन उसमें मल्टीपल सेशंस करने की ज़रूरत होती है as per the size of mole, कितना बड़ा है उस पर। लेकिन चूंकि आपका एक बार फेलियर हो चुका था और ऐसे छोटे से mole के लिए एक्सीजन करके वन गो में ख़त्म कर देना वो भी एक अच्छा ऑप्शन है, तो वही किया गया। With CO2 laser definitely use करते हैं हर सर्जरी में, तो वही है।